Day six trading setup में आपका स्वागत है। तो आज हम लोग अपना पहला ट्रेडिंग सेटअप सीखने वाले हैं, जिसमें हम लोग देखेंगे कि ब्रेकआउट्स पे कैसे ट्रेड लिया जाए। इससे पहले अगर आपने मेरा प्लेलिस्ट चेक नहीं किया इस टेन डे कोर्स का, तो वो मेरे प्लेलिस्ट सेक्शन में आप जाके चेक कर सकते हैं। और हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको डे ज़ीरो से डे टेन का हर एक वीडियो का लिंक मिल जाएगा, तो आप यहाँ से भी किसी भी डे में जंप कर सकते हैं। स्टार्टिंग में तो आपको सीरियली देखना पड़ेगा, लेकिन बाद में आपको अगर रिपीट करना है तो आप डे जंप कर सकते हैं। और जो डे ज़ीरो का वीडियो है उसको देखना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि उसमें मैंने बताया कि आपको किस दिन कौन सा टॉपिक पढ़ाया जाएगा। तो अब आ जाते हैं हम लोग अपना पहला सेटअप पे, जो कि ब्रेकआउट ट्रेडिंग का सेटअप है। इसको हम लोग बोलते हैं असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न। इसमें कुछ इस टाइप का Price Action होता है। प्राइस यहाँ से ऊपर आता है एक लेवल के पास, फिर नीचे आता है, फिर ऊपर आता है, फिर नीचे आता है, फिर अगर इसको ब्रेकआउट दे देता है तो यहाँ हम लोग को ध्यान रखना है कि मिनिमम टू टचेस होना चाहिए, उसके बाद ब्रेकआउट आना चाहिए। ये नहीं पहला टच के बाद ब्रेकआउट आ रहा है तो उसको हम लोग को ध्यान नहीं देना है। और नीचे में एक ऐसा शेप बनना चाहिए, हायर लो बनना चाहिए। तो ये एक ट्रायंगल जैसा आप लोग को दिख रहा होगा, ये असेंडिंग ट्रायंगल है। तो अगर यहाँ पे ब्रेकआउट होता है तो यहाँ पे हम लोग बाय कर सकते हैं। जो लास्ट स्विंग होगा वहाँ पे स्टॉप लॉस रखेंगे और one is to one point five तक का टारगेट हम लोग लेंगे। अगर ये लास्ट स्विंग बहुत बड़ा हो जाता है तो उस केस में या तो आप टारगेट को थोड़ा कम कर सकते हैं, one is to one point two तक कर सकते हैं, या स्टॉप लॉस को यहाँ पे अगर कोई बड़ा कैंडल है उसके मिडिल तक आप ले सकते हैं। आपका स्टॉप लॉस ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए इस केस में। और यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, उसके बाद हम लोग डिकोड करेंगे कि प्राइस ऐसा मूवमेंट क्यों करता है। तो अगर हम लोग देखें, जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ यहाँ ध्यान रखना है कि ब्रेकआउट तभी हम लोग मानेंगे जब भी कोई ट्रेंड लाइन या कोई जोन है उसके बाहर कैंडल क्लोजिंग दे देता है। ठीक है, ये क्लोजिंग दे दिया तब ये प्रॉपर ब्रेकआउट है। ये नहीं कि कैंडल मान लेते हैं हम लोग फाइव मिनट का चार्ट देख रहे हैं, कैंडल स्टिक इस लाइन के ऊपर आ गया तो हम लोग ट्रेड ले लेंगे। नहीं, कैंडल जब क्लोज हो जाएगा उसके नेक्स्ट कैंडल में हम लोग ट्रेड लेंगे। ऐसा क्यों? क्योंकि बहुत अपना टाइम, बहुत टाइम ऐसा होता है कि आपने बीच में ही कहीं ले लिया लेकिन क्लोजिंग कैंडल नीचे दे देता है, तो इस टाइप का मान लेते हैं ये ट्रेंड लाइन है और इस टाइप का कैंडल बन जाता है। तो आप यहाँ फंस चुके हैं, आपने यहाँ ट्रेड ले लिया जबकि कैंडल यहाँ क्लोज ही नहीं दिया, तो ये ब्रेकआउट ही नहीं हुआ। तो इसलिए हमेशा कैंडल क्लोज का वेट करना चाहिए। जैसे इस एग्जांपल में हम लोग देख लेते हैं, ये एक ट्रेंड लाइन है, ठीक है, यहाँ पे ये वाला कैंडल इस लाइन को क्लोजिंग दे दिया है, तो उसके बाद हम लोग नेक्स्ट कैंडल में यहाँ पे कहीं पे बाय किया जाएगा। ठीक है, ये चीज़ हम लोग को ध्यान रखना है।
यहाँ पे सेम असेंडिंग ट्रायंगल वाला पैटर्न हम लोग को दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पे दो टचेस हम लोग को यहाँ मिल रहा है, ऊपर में ऐसा टचेस हम लोग को मिल रहा है। तो यहाँ पे जो ये प्रॉपर ब्रेकआउट हुआ है तो हम लोग यहाँ पे कहीं पे बाय करेंगे, क्योंकि स्टॉप लॉस बहुत बड़ा हो जा रहा है इस केस में, तो हम लोग इस कैंडल के नीचे तक कहीं यहाँ पे स्टॉप लॉस रखेंगे और target one is to one point five का आप देख सकते हैं। ठीक है, तो इम्पॉर्टेंट चीज़ हम लोग को ध्यान रखना है कि कैंडल क्लोज होना चाहिए। ओके, अब हम लोग इसको डिकोड भी करेंगे कि क्यों प्राइस यहाँ से ऊपर ही मूव करता है। ध्यान देने वाली बात यह है कि जब प्राइस यहाँ पे आता है फिर प्राइस नीचे आता है तो ये डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है। सेकेंड टाइम प्राइस यहाँ पे आता है, फिर ये यहाँ पे आके ये फिर से घूम जाता है, तो ये डिस्टेंस इस डिस्टेंस से कम है, मतलब बायर्स पुश कर रहा है मार्केट को ऊपर, नीचे नहीं आने दे रहा है। इसलिए जब भी यहाँ से ब्रेकआउट होता है तो ऊपर आता है और बायर्स यहाँ पे एडअप होते हैं, इसलिए प्राइस ऊपर आता है। ये हो गया पहला रीज़न जिससे प्राइस ऊपर आता है। जो सेकेंड रीज़न है जिससे प्राइस ऊपर आता है उसको हम लोग समझ लेते हैं। जैसे यहाँ पे प्राइस आया, फिर यहाँ से नीचे आया, तो यहाँ पे बहुत लोग सेल किया होगा, बहुत लोग सेल किया होगा, जितने भी नॉर्मल रिटेल पीपल है वो लोग सेल किया होगा। सेकेंड टाइम प्राइस फिर यहाँ आया तो फिर यहाँ से नीचे आया, तो यहाँ भी बहुत लोग सेल किए होंगे। फिर जब ब्रेकआउट होता है तो यहाँ जो लोग सेल किया है वो सब का स्टॉप लॉस यहाँ पे कहीं पे होगा, यहाँ पे जो सेल किया है वो लोग का स्टॉप लॉस यहाँ पे कहीं होगा, यहाँ पे कहीं होगा, यहाँ पे कहीं होगा। ठीक है, तो जब भी प्राइस ऊपर आता है तो ये सब का स्टॉप लॉस, सेलिंग का स्टॉप लॉस क्या होता है, बाइंग ऑर्डर। तो यहाँ बाइंग ऑर्डर बहुत लोग का है, तो सबको लॉस देने के लिए, सबका buying order stop loss hunt करने के लिए यहाँ प्राइस ऊपर आता है और ये सब का स्टॉप लॉस लेता है तो और पावर से ऊपर आता है और यहाँ नया नया बायर्स भी आता है। तो एक तो स्टॉप लॉस के कारण प्राइस ऊपर आ रहा है, प्लस न्यू बायर्स आ रहे हैं उसके कारण प्राइस ऊपर आ रहा है। तो यहाँ से प्राइस जब भी आप देखेंगे इस टाइप का पैटर्न का ब्रेकआउट होता है या डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न भी अभी हम लोग देखेंगे उसमें नीचे आता है प्राइस, तो बहुत स्पीडली ऊपर आता है या बहुत स्पीडली नीचे आता है। तो इसका अभी हम लोग ग्राफ में भी देखेंगे, उससे पहले डिसेंडिंग ट्रायंगल को भी समझ लेते हैं। डिसेंडिंग ट्रायंगल बस उ, उसका उल्टा होता है। प्राइस यहाँ आया फिर ऊपर गया, यहाँ आया ऊपर आया, तो मिनिमम दो दो टचेस होना चाहिए, फिर ब्रेक डाउन दिया तो ये नीचे आता है। तो इसमें भी सेम वही लॉजिक है, यहाँ पे हम लोग सेल करेंगे, ये स्टॉप लॉस होगा और target one is to one point five का होगा। ठीक है, तो सेम यहाँ पे भी लॉजिक वही है। पहला लॉजिक कि यहाँ बायर्स इसको उठा नहीं पा रहे, यहाँ पे इतना डिस्टेंस तक उठाए, यहाँ पे इससे कम डिस्टेंस तक उठाए, तो यहाँ पे सेलर्स हावी है, तो यहाँ पे कुछ न्यू सेलर्स आते हैं, प्लस जितने लोग यहाँ पे बाय किए होंगे या यहाँ पे बाय किए होंगे सबका सेलिंग ऑर्डर स्टॉप लॉस यहाँ पे होगा, तो उसके कारण प्राइस और नीचे आता है, प्लस स्टॉप लॉस को हंट किया जाता है। तो इसके कारण यहाँ भी जब भी ब्रेकडाउन होता है तो बहुत शार्प शार्पली नीचे आता है मार्केट, तो यहाँ पे आप ट्रेड ले सकते हैं। तो अब ये दोनों चीज़ को हम लोग रियल चार्ट में देखेंगे कि कैसे हम लोग को ट्रेड लेना है। तो ये बैंक निफ्टी का चार्ट है, यहाँ पे हम लोग एक मिनट के टाइम फ्रेम में इसको देख रहे हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे एक जोन बनाए, इस जोन को बनाए, मैंने हमेशा बोला है कि जब भी सपोर्ट या रेजिस्टेंस बनाना है तो आपको जोन में बनाना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं एक टच यहाँ पे हुआ, फिर ये तो फॉल्स हो गया, सेकेंड टच यहाँ, थर्ड टच यहाँ। तो जितना ज़्यादा टचेस के बाद ब्रेकडाउन या ब्रेकआउट मिलेगा तो उसका विनिंग होने का चांसेस बहुत ज़्यादा है, क्योंकि बहुत लोग ट्रैप हो रहे हैं। ज़्यादा टचेस है मतलब ज़्यादा लोग ट्रैप हो रहे हैं। इस लाइन को हम लोग यहाँ से क्यों नहीं बनाए, क्योंकि यहाँ कोई टच ही नहीं है। इसको अगर हम लोग लाइन बनाएंगे यहाँ कोई टच ही नहीं है, इसलिए यहाँ से हम लोग टच नहीं बनाए, यहाँ से बनाए हैं और ये फॉल्स है, ठीक है। तो इसको हम लोग काउंट भी नहीं कर रहे टच में, एक टच, दो टच, थर्ड टच, उसके बाद ब्रेकआउट। तो ये प्रॉपर ब्रेकआउट है क्योंकि कैंडल क्लोज दे दिया है, ये जो जोन हम बनाए थे इसके नीचे क्लोजिंग दे दिया है, तो ये प्रॉपर यहाँ पे ब्रेकडाउन हम लोग को मिलता है, कैंडल क्लोज दे चुका है। तो इसके नेक्स्ट कैंडल में हम लोग सेल करेंगे और जो हम लोग का स्टॉप लॉस होगा लास्ट स्विंग जो कि यहाँ पे है, या आप इसको यहाँ भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ कर रहा हूँ, और one is to one point five का यहाँ पे टारगेट एक ही कैंडल में हमको मिल गया। तो मैंने जैसा बताया था कि यहाँ बहुत शार्प मूवमेंट होता है क्योंकि सबका स्टॉप लॉस भी हंट होता है और न्यू सेलर भी आते हैं, तो यहाँ पे हम लोग को ये चीज़ दिख रहा है। तो अपने नेक्स्ट एग्जाम्पल में आ जाते हैं। जो हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है, अगर हम लोग यहाँ पे एक जोन बनाए और ये एक ट्रेंड लाइन है, ठीक है, प्राइस नीचे आया, फिर उठाया, फिर नीचे आया, फिर ज़्यादा नहीं उठा पाया, फिर नीचे आया, थर्ड टच, फिर ज़्यादा नहीं उठा पाया, फिर यहाँ पे ये हम लोग को कैंडल क्लोज हो गया तो हम लोग को ब्रेकडाउन मिल गया। लेकिन इस केस में हम लोग यहाँ पे अगर सेल करेंगे तो हम लोग का स्टॉप लॉस लास्ट स्विंग यहाँ हो जाएगा। तो क्या हम लोग यहाँ सेल करेंगे? नहीं, क्योंकि स्टॉप लॉस बहुत बड़ा होगा, उस मुकाबले आपको target one is to one point five इतना बड़ा रखना होगा। तो इस केस में हम लोग को रीटेस्ट का वेट करना होगा या फिर प्राइस हल्का ऊपर आएगा तब हम लोग को बाय करना है। तो इसके नेक्स्ट कैंडल में हम लोग देख सकते हैं प्राइस ऊपर आ गया है, इस लेवल को दोबारा टच किया है, तो हम लोग यहाँ पे कहीं पे बाय करेंगे, वहाँ अपना लिमिट ऑर्डर लगा देंगे और फिर लास्ट स्विंग जो होगा वो हमारा स्टॉप लॉस होगा और one is to one point five का हमको टारगेट यहाँ अचीव हो रहा है। तो जब भी अगर ब्रेकआउट, क्योंकि बहुत फास्ट होता है, उस केस में बहुत बार आपको चांसेस नहीं मिलता है उसको लेने का, तो आप नेक्स्ट कैंडल का वेट करना, ये नहीं कि जैसे बहुत नीचे आ गया प्राइस वहीं पे आप सेल करना है, नहीं, आपको अच्छे प्राइस में सेल करना है ताकि आपका स्टॉप लॉस बड़ा ना हो। तो यहाँ पे ये चीज़ हो गया। यहाँ भी हम लोग देख सकते हैं कि जैसे ब्रेकडाउन हुआ तो फॉल बहुत तेज़ी से हुआ, क्यों? क्योंकि सबका स्टॉप लॉस हिट होता है, प्लस न्यू सेलर भी आ गए यहाँ पे। अब अपने नेक्स्ट एग्जाम्पल को देख लेते हैं। यहाँ पे हम लोग का ये एक जोन बना है, ठीक है, और एक हम लोग ये ट्रेंड लाइन बनाए क्योंकि यहाँ टच है, यहाँ तक टच है। प्राइस ऊपर आया, सेलर्स इसको नीचे ले गए, फिर थोड़ा सा ऊपर, फिर ज़्यादा नीचे नहीं ले पाए, फिर थोड़ा सा ऊपर, फिर ज़्यादा नीचे नहीं, फिर यहाँ पे ब्रेकआउट, प्रॉपर ब्रेकआउट है क्योंकि कैंडल क्लोज हो गया। तो इसके नेक्स्ट कैंडल में हम लोग बाय करेंगे, और क्योंकि ये बहुत ज़्यादा बड़ा स्टॉप लॉस है तो हम लोग इस कैंडल का हाफ तक कहीं पे स्टॉप लॉस रखेंगे और one is to one point five का। भले ये इसको अगर नीचे भी रखते तो भी हम लोग का टारगेट अचीव हो जाता है, लेकिन ट्रेडिंग हमेशा सिस्टम से किया जाता है। तो हमारा सिस्टम बताता है कि लॉन्ग कैंडल के बीच में रखेंगे स्टॉप लॉस और यहाँ पे टारगेट अचीव हो गया। तो हर बार आपको एक ही चीज़ को फॉलो करना है, ये नहीं कि आप किसी सेटअप में कुछ और काम कर रहे हैं किसी में, क्योंकि ये सिस्टम से आपको चलना होता है। ट्रेडिंग में हमेशा एक सेटअप को फॉलो किया जाता है। बहुत जगह आपको टारगेट अचीव नहीं होगा, इसलिए ट्रेडिंग में हमेशा रिस्क रिवार्ड इंपॉर्टेंट है और स्टॉप लॉस भी हंट होगा, स्टॉप लॉस भी हिट होगा, लेकिन मोस्ट ऑफ द चांस जब भी आप ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी एक ही स्ट्रैटेजी को काम करते हैं तो लॉन्ग टर्म में वो आपको प्रॉफिट देगा। तो हम लोग को वो देखना है। लॉस भी होगा तो इसका ये मतलब नहीं है कि ट्रेडिंग सिस्टम ही ख़राब है, ट्रेडिंग सेटअप ही ख़राब है। अब अपने नेक्स्ट एग्जाम्पल में हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट लर्निंग है ये एग्जाम्पल में। हम लोग यहाँ पे इस ट्रेंड लाइन को बना सकते हैं, इस सपोर्ट एरिया को बना सकते हैं। यहाँ टच हुआ, यहाँ टच हुआ, यहाँ टच हुआ, फिर ब्रेक डाउन हम लोग को मिला है इस केस में, ठीक है। Same triangle, descending triangle pattern हम लोग को यहाँ पे बनता हुआ दिख रहा है। इस केस में हम लोग का जो ब्रेकआउट कैंडल है वो यहाँ पे है। तो मैंने क्या बताया, जब भी ब्रेकआउट कैंडल बहुत नीचे आ गया तो यहाँ पे हम लोग को सेल नहीं करना है, ठीक है। यहाँ भले ही आप सेल करेंगे, यहाँ स्टॉप लॉस रखेंगे, टारगेट अचीव हो जाएगा, लेकिन हम लोग का ट्रेडिंग सिस्टम ऐसा डिज़ाइन नहीं है। हम लोग इस चीज़ को वेट करेंगे, क्या इसका नेक्स्ट कैंडल ऊपर आ रहा है, ऊपर नहीं आ रहा है, नीचे ही जा रहा है, हम लोग को दिख रहा है, तो हम लोग इसको लेंगे ही नहीं, हम लोग इसको सेल ही नहीं करेंगे। और यहाँ पे आपको अफसोस नहीं होना चाहिए कि आपने ये चीज़ मिस कर दिया। अगर यहाँ सेल करते तो भी आपको यहाँ प्रॉफिट मिल जाता, लेकिन हम लोग का ट्रेडिंग सिस्टम ये चीज़ बताता नहीं है, ठीक है। तो इससे पहले अगर हम लोग एक एग्जांपल देखें तो यहाँ पे यहाँ पे अगर आप यहाँ पे सेल कर देते तो आपका तो स्टॉप लॉस हिट हो जाता। अगर यहाँ पे आप सेल करते स्टॉप लॉस कहीं यहाँ पे होता वो तो हिट हो जाता। तो इस केस में स्टॉप लॉस हिट हो रहा है, ओके, और इस केस में आपको टारगेट मिल रहा है। तो जो हम लोग का ट्रेडिंग सिस्टम बताता है, अगर उस चीज़ को फॉलो करेंगे तो हम लोग को यहाँ पे ज़्यादा बेनिफिट है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग को फोमो हो जा रहा है। फोमो मतलब फियर ऑफ मिसिंग आउट, कि हमने ये चीज़ मिस कर दिया, अगर यहाँ सेल कर देते तो मेरा प्रॉफिट हो जाता। लेकिन बहुत ज़्यादा, बहुत समय ऐसा भी होगा जब आप यहाँ पे सेल करेंगे आपका स्टॉप लॉस हिट होगा, तो उस केस को भी तो आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि नो ट्रेडिंग, कि आप ट्रेडिंग नहीं कर रहे वो is any time better than entering into wrong trade. Wrong trade में जाने से अच्छा ट्रेडिंग मत करो, वो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि जब आपका लॉस होगा तो माइनस फाइव थाउजेंड का ऐसा होगा, लेकिन आप ट्रेड नहीं लिया तो आपको ज़ीरो लॉस हो रहा है, तो कौन सा बेटर है? ज़ीरो बेटर है। तो जो सिस्टम है उसी चीज़ को फॉलो कर रहा है, क्योंकि मार्केट हमेशा रहने वाला है, हमेशा आपको अपॉर्चुनिटी मिलने वाला है। तो यहाँ पे कभी भी फोमो के चक्कर में यहाँ पे लॉस नहीं लेना चाहिए। तो इस चीज़ ये मिस हो रहा है तो मिस होने दो। तो अपने नेक्स्ट breakout trading setup को जानने से पहले हम लोग जान लेते हैं कि क्यों सेटअप्स लेस इंपॉर्टेंट है ट्रेडिंग माइंडसेट से, क्योंकि ये चीज़ बताना बहुत ज़रूरी है ट्रेडिंग setup बना बताने से पहले, क्योंकि मोस्ट ऑफ द पीपल को लगता है कि अगर वो ट्रेडिंग setup सीख लिए तो वो सक्सेसफुल ट्रेडर बन जाएंगे। लेकिन अगर आप ट्रेडिंग setup सीख लिए, Risk Management और Trading Psychology माइंडसेट आपका अच्छा नहीं है, आप ट्रेडर नहीं बन सकते। तो यहाँ पे क्यों सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है वो मैं बताने वाला हूँ, क्योंकि ट्रेडिंग setup आप कहीं से भी सीख सकते हैं, यूट्यूब में भरा पड़ा है ट्रेडिंग setup का वीडियो, तो वो सब आप कहीं से भी देख के सीख सकते हैं। लेकिन क्या सब लोग वो उसको सीख के ट्रेडर बन जाते हैं? नहीं बन पाते, क्योंकि ट्रेडिंग में रिस्क रिवॉर्ड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, Risk Management बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, साइकोलॉजी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मेरा जो नाइन्थ और टेंथ डे का वीडियो होगा जो Risk Management और साइकोलॉजी पे होगा, तो ये दोनों वीडियो बहुत लोग नहीं देखेंगे, trading setup video, trading setup तक का वीडियो देख के छोड़ देंगे, तो वो लोग ट्रेडर नहीं बन सकते, क्योंकि जो आपको ट्रेडर बनाएगा वो ये चीज़ है। आपको ट्रेडिंग setup कभी ट्रेडर नहीं बनाएगा। अगर आपका रिस्क रिवॉर्ड अच्छा ही नहीं है, आप रिस्क को मैनेज नहीं कर पा रहे, आपका Trading Psychology बहुत वीक है, तो आप ट्रेडर नहीं बन सकते, भले ही आपको एक सक्सेसफुल ट्रेडिंग setup आता हो। तो इसीलिए ये दो वीडियो को देखना मिस मत करना, क्योंकि आप ही लोग का लॉस है और यहाँ पे आप ट्रेडर नहीं बन सकते अगर ये दो वीडियो को मिस करेंगे या ये दो चीज़ आप समझ नहीं पाते ट्रेडिंग में। तो तो अब हम लोग अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग setup पे आ जाते हैं। इसका नाम है राइजिंग वेज पैटर्न। ये एक बियरिश पैटर्न होता है, तो इसमें प्राइस ऐसा मूव करता है, प्राइस इस लेवल तक आया, फिर नीचे आया, फिर इस लेवल तक आया, फिर नीचे आया, ऊपर आया, फिर यहाँ पे जब ब्रेकडाउन देता है, क्योंकि ये बियरिश पैटर्न है तो हम लोग यहाँ पे ब्रेकडाउन का वेट करेंगे, ना कि ब्रेकआउट का वेट करेंगे। तो यहाँ पे हम लोग सेल कर सकते हैं। इसका लास्ट स्विंग में हम लोग स्टॉप लॉस रख सकते हैं। अगर ये ज़्यादा बड़ा है तो हाफ में कहीं हम लोग स्टॉप लॉस रखेंगे। टारगेट हम लोग का one is to one point five का रहेगा। तो यहाँ से प्राइस नीचे आता है, ठीक है। एक होता है फैलिंग वेज पैटर्न, इसमें क्या होता है, प्राइस ऐसा मूव करता है। इसमें अगर ब्रेकआउट होता है तो प्राइस ऊपर आता है, तो इसमें भी सेम यहाँ पे स्टॉप लॉस होगा one is to one point five का टारगेट हम हम लोग रखेंगे, ठीक है। तो ये एक बुलिश पैटर्न होता है, इसमें हम लोग बाइंग अपॉर्चुनिटी खोजेंगे। तो यहाँ पे भी अगेन कैंडल जब क्लोज होगा इस ट्रेंड लाइन के नीचे, तभी हम लोग को पता चलेगा कि हाँ ये एक प्रॉपर ब्रेकडाउन है राइजिंग राइजिंग वेज पैटर्न में। यहाँ पे क्यों होता है ऐसा, क्यों प्राइस यहाँ से नीचे आता है, उसका भी लॉजिक अभी हम लोग समझेंगे। जो इसका नीचे वाला स्लोप होता है वो ज़्यादा होता है। जैसे राइजिंग वेज में ये एक स्लोप है, इसका एंगल कम है, लेकिन इसका नीचे वाला का एंगल ज़्यादा है। तो प्राइस यहाँ पे आया, प्राइस फिर नीचे आ गया, ओके, प्राइस फिर उठा, लेकिन ये इससे ज़्यादा ऊपर नहीं उठ पाया। मतलब यहाँ पे जो बायर्स है वो, वो वीक होते जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे इसको ज़्यादा ऊपर नहीं उठा पा रहे हैं। फिर प्राइस नीचे आ गया, फिर यहाँ तक आया, तो ये इससे वीक है। जितना प्राइस ऊपर आ रहा है लेकिन टॉप उतना ऊपर नहीं बन पा रहा है, मतलब बायर्स यहाँ पे वीक होते जा रहे हैं। तो जैसे ही ब्रेकडाउन मिलेगा तो यहाँ सेलर्स डोमिनेंट हो जाएंगे, क्योंकि बायर्स यहाँ पे प्राइस को ज़्यादा ऊपर उठा नहीं पा रहे। तो ये हो गया पहला लॉजिक कि ये बियरिश साइन को दिखाता है। सेकेंड लॉजिक क्या है? सेम लॉजिक है, स्टॉप लॉस हंटिंग वाला लॉजिक है। स्टॉप लॉस हंटिंग वाला क्या लॉजिक है? यहाँ पे कुछ लोग बाय करेंगे, यहाँ पे कुछ लोग बाय करेंगे, तो इन लोग का स्टॉप लॉस यहाँ पे कहीं पे होगा, इन लोग का स्टॉप लॉस यहाँ पे कहीं होगा। तो इन लोग का स्टॉप लॉस लेने के लिए मार्केट नीचे आया, पहले इन लोग का स्टॉप लॉस लिया, फिर और नीचे आया, इन लोग का भी स्टॉप लॉस लिया। तो यहाँ पे स्टॉप लॉस हंट कर दिया गया, क्योंकि जनरल पीपल को इतना आसानी से तो मार्केट प्राइस बनाने नहीं देगा, पैसा बनाने नहीं देगा, तो वो लोग का स्टॉप लॉस तो हंट करेगा ही। तो ये दूसरा लॉजिक है। जैसे मैंने अपना ट्रायंगुलर पैटर्न में भी बताया था कि दो लॉजिक बताया था, जिसमें से एक लॉजिक स्टॉप लॉस वाला भी लॉजिक था, तो सेम लॉजिक यहाँ पे भी काम करता है। अब हम लोग इसको देख लेते चार्ट में, इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो ये बैंक निफ्टी का चार्ट है, इसमें अगर हम लोग ट्रेंड लाइन बनाए, ये एक ट्रेंड लाइन बन रहा है, ये एक सेकेंड ट्रेंड लाइन बन रहा है, ओके।
ये दोनों में इसका एंगल ज़्यादा है, इसका एंगल कम है, मतलब बायर्स इसको ज़्यादा उठा नहीं पा रहे। यहाँ पे हमने ये दोनों को ट्रेंड लाइन क्यों बनाया, क्योंकि यहाँ पे हम लोग को दो टच मिल रहा है, ये फेक आउट है, ठीक है, तो इसको हम लोग काउंट नहीं कर रहे, ठीक है। तो यहाँ पे प्रॉपर ब्रेक डाउन हम लोग को मिलता है, तो यहाँ पे हम लोग सेल कर सकते हैं। लास्ट स्विंग ये होगा, ये वाला, क्योंकि ये बड़ा नहीं है तो इसको लास्ट स्विंग हम लोग मान सकते हैं। और one is to one point five का यहाँ पे टारगेट हम लोग को मिल गया। तो आप देख सकते हैं प्राइस कैसे यहाँ पे इतना शार्पली नीचे आया, क्योंकि <clears throat> यहाँ पे कुछ लोग बाय किए होंगे, उन लोग का स्टॉप लॉस यहाँ पे कहीं पे होगा, यहाँ पे जो लोग बाय किया होगा सबका स्टॉप लॉस यहाँ पे होगा, यहाँ पे जो लोग बाय किया तो ये सबको भी हिट करके प्राइस नीचे गया। लेकिन हम लोग का जो सिस्टम है उसमें हम लोग को one point one is to five तक का ही टारगेट लेना है, ज़्यादा लालच नहीं करना है, क्योंकि ट्रेडिंग में कुछ भी गारंटी नहीं है। हम लोग अपना लॉजिक से यहाँ पे काम करते हैं। सेकेंड एग्जाम्पल हम लोग देख लेते हैं। ये सारा फाइव मिनट का टाइम फ्रेम है। यहाँ पे अगर हम लोग सेकेंड एग्जाम्पल देखें, ये एक ट्रेंड लाइन बनता है, यहाँ टच, यहाँ टच, यहाँ टच, और ये एक, तो यहाँ भी हम लोग को वेज देखने को मिल रहा है। इसका स्लोप कम है, एंगल कम है, इसका एंगल ज़्यादा है, यहाँ पे ब्रेक डाउन मिल गया, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग सेल करेंगे, इसका लास्ट स्विंग हम लोग का स्टॉप लॉस होगा और one is to one point five. तो यहाँ प्राइस हल्का ऊपर आया, कभी कभी रीटेस्ट के लिए प्राइस ऊपर भी आता है, लेकिन फिर शार्पली फॉल किया, तो सबका स्टॉप लॉस यहाँ पे हंट कर लिया गया। तो ये सेकेंड एग्जांपल हम लोग देख सकते हैं चार्ट में। थर्ड एग्जांपल हम लोग यहाँ पे देखने वाले निफ्टी का चार्ट है, ये फाइव मिनट का चार्ट है। यहाँ पे भी सेम ये एंगल हम लोग को ज़्यादा दिख रहा है, प्राइस यहाँ से ऊपर आया, फिर यहाँ से ऊपर आया, सेकेंड टच, थर्ड टच, और यहाँ प्रॉपर ब्रेकडाउन मिल गया है। तो यहाँ पे हम लोग सेल करेंगे, लास्ट स्विंग हम लोग का स्टॉप लॉस होगा one is to one point five का हम लोग को यहाँ टारगेट अचीव हो रहा है। और एग्जाम्पल देख लेते हैं, यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं। तो जितना भी हम लोग एग्जाम्पल देखते हैं वो हमेशा जो प्रेजेंटेशन में हम लोग एकदम क्लीन वे में देखें, हमेशा क्लीन वे में हम लोग को एग्जाम्पल नहीं मिलता है। चार्ट हमेशा मेसी होता है, आपको उस पैटर्न को खोजना पड़ता है कि हाँ ये पैटर्न यहाँ पे बन रहा है। जैसे यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं, यहाँ पे भी वेज पैटर्न हम लोग को दिख रहा है। यहाँ पे हम लोग इस लाइन को क्यों बनाए, क्योंकि यहाँ पे टचेस ज़्यादा है, यहाँ पे एक टच, सेकेंड टच, ये फेक आउट है ये सब, और यहाँ पे थर्ड टच। उसके बाद यहाँ पे प्रॉपर ब्रेकआउट हम लोग को मिल रहा है। ये स्लोप भी ज़्यादा है, तो फॉलिंग वेज में ऊपर वाला स्लोप ज़्यादा होना चाहिए, एंगल ज़्यादा होना चाहिए, राइजिंग वेज में नीचे वाला ज़्यादा होना चाहिए।
तो यहाँ पे हम लोग बाय करेंगे, लास्ट स्विंग में हम लोग का स्टॉप लॉस होगा one is to one point five का यहाँ पे टारगेट होगा। तो यहाँ पे भी सेम लॉजिक है, प्राइस नीचे आया फिर ऊपर आया, फिर प्राइस हल्का नीचे गया लेकिन ज़्यादा नीचे नहीं आ पाया, मतलब सेलर्स यहाँ पे वीक हो रहे हैं, फिर प्राइस यहाँ आ गया, ज़्यादा नीचे नहीं आ पाया, सेलर्स वीक हो रहे हैं और फिर यहाँ पे ब्रेकआउट मिला। तो यहाँ नए बायर्स भी आएंगे, प्लस जो यहाँ पे सेल किए थे वो लोग का स्टॉप लॉस यहाँ पे होगा, यहाँ पे सेल किए थे सबका स्टॉप लॉस हिट करने के लिए भी प्राइस ऊपर आया। तो ये हो गया लॉजिक इसका। तो ब्रेकआउट ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी में हम लोग टोटल फोर सेटअप देखे, दो ट्रायंगल पैटर्न का, एक राइजिंग वेज, एक फॉलिंग वेज। तो इस पे आप बैक टेस्ट कर सकते हैं ग्राफ में फाइव मिनट वन मिनट के टाइम फ्रेम पे, या आप हायर टाइम फ्रेम में भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो जो हमारा दस दिन का टॉपिक में उसमें हम लोग आज क्या क्या कवर कर चुके हैं, ये टोटल चीज़ हम लोग कवर कर चुके हैं। आज हम लोग breakout trading setup जो कि trading setup वन है इसको भी कवर कर लिए। अब ये सारा चीज़ आएगा trading setup two next video में आएगा, नेक्स्ट डे में आएगा। उसके बाद Fibonacci, Risk Management और Trading Psychology. अगर आपको अपना चार्ट एनालिसिस जो कि Price Action के बेसिस में उसको शेयर करना है तो आप मेरे ईमेल पे शेयर कर सकते हैं। मुझे जो एनालिसिस अच्छा लगेगा उसको मैं अपने चैनल पे भी दिखाऊंगा। आप चैनल को कर लेना सब्सक्राइब और अपने कम्युनिटी जितने भी आपके फ्रेंड हैं जो लोग ट्रेडिंग करते हैं वो लोग से शेयर कर सकते हैं ये कोर्स, क्योंकि यहाँ बहुत वैल्यू उन लोग को प्रोवाइड होगा और रियल चीज़ वो लोग सीख पाएंगे। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं freeTrading Camp, ताकि आपका कोई भी डे का वीडियो मिस ना हो। फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट डे में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।